Sugarcane leafhopper, आज की इस वीडियो में हम Sugarcane Leafhopper के बारे में स्टडी करेंगे। देखिए ये जो Sugarcane Leafhopper है इसे हम लोग Pyrilla perpusilla के नाम से जानते हैं। और ये जो इंसेक्ट होता है यह मेनली जो शुगर केन की लीव्स होती है वहाँ पर रहकर उसको डैमेज करता है, उसको नुकसान पहुँचाता है। तो इसमें होता क्या कि जो ये Pyrilla perpusilla इंसेक्ट है या शुगर केन की लीफ के ऊपर रहकर वहाँ पर एग लेइंग करता है। एग लेइंग करने के बाद अलग अलग इनकी स्टेज होती है, निम्फ की स्टेज होती है, इसके अलावा एडल्ट की स्टेज होती है। तो ये दोनों स्टेजेज मिलकर यहाँ पर इनमें जो लीव्स होती हैं उसको खाते हैं, साथ ही साथ इसमें शुगर का प्रोडक्शन जो रहता है शुगर केन में उसको भी ये लो कर देते हैं। तो आज की इस वीडियो में इसी इंसेक्ट के बारे में हम देखेंगे जिसका नाम है Pyrilla perpusilla. इसके अलावा हमने पिछले वीडियोज में गंधी बग के बारे में बताया था। अगर आप वो वीडियोज नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप चैनल के प्लेलिस्ट के माध्यम से भी उसे देख सकते हैं। इसके अलावा और भी टॉपिक्स हमने बहुत क्लियर करे थे यहाँ पर, जैसे ट्रपैनोसोमा हो गया, जियार्डिया हो गया, वाउचेरिया हो गया। अगर इन सब टॉपिक को आप नहीं देखे हैं तो इसको आप ज़रूर देख लें। तो आज की इस वीडियो में हम इस Sugarcane Leafhopper के बारे में देखेंगे जिसे हम लोग Pyrilla perpusilla के नाम से जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Pyrilla perpusilla, देखिए जो Pyrilla perpusilla है इसको हम लोग Sugarcane Leafhopper के नाम से भी जानते हैं। इसका नाम Sugarcane Leafhopper इसलिए पड़ा क्योंकि यह मैक्सिमम टाइम जो शुगर केन होता है उसके ऊपर रहकर इसे डैमेज करता है और ख़ास करके जो शुगर केन की लीव्स रहती है वहाँ पर रहकर डैमेज को कॉज करता है। तो अगर हम इस Pyrilla perpusilla के सिस्टमेटिक पोजीशन की बात करें तो आप जानते हैं जो Pyrilla perpusilla है वह इंसेक्ट है। तो इंसेक्ट तो जो जितने इंसेक्ट है वो सब आर्थ्रोपोडा में रखे गए हैं। तो इसका फाइलम जो है वह आर्थ्रोपोडा है, क्लास इसका इंसेक्टा है और ऑर्डर जो है वह हेमिप्टेरा है। अब हेमिप्टेरा का एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था। हेमिप्टेरा के जितने भी मेंबर रहते हैं, जितने भी इंसेक्ट होते हैं हेमिप्टेरा के, उनके पूरे बॉडी के ऊपर फीदर्स रहते हैं, यानी कि पंख रहते हैं। तो इसकी वजह से, लंबे पंख की वजह से वे फ्लाई नहीं कर पाते हैं। तो इनका जो Pyrilla perpusilla होते हैं उनके एनस के पास एक हेयर का गुच्छा होता है, उसी की वजह से वे एक स्थान से दूसरे स्थान पर जंप करके चलते हैं। तो इसीलिए इसका नाम लीफ हॉपर रखा गया है। तो अक्सर ये शुगर केन के ऊपर रहते हैं, तो इसके लिए इसका नाम जो है वह Sugarcane Leafhopper है। बात करें इसके जीनस की, तो जीनस इसका पायरिला है और स्पीसीज जो है perpusilla है। तो ये सब चीज़ें हो गई इसके सिस्टमेटिक पोजीशन से रिलेटेड। अगर बात करें इसके डिस्ट्रीब्यूशन की, देखिए जो Pyrilla perpusilla है it is commonly distributed throughout India and cause extensive damage to sugarcane crop in UP, MP and Maharashtra. तो देखिए ये जो Sugarcane Leafhopper या जो Pyrilla perpusilla है यह पूरे इंडिया में लगभग पाया जाता है और ज़्यादातर यह उत्तर प्रदेश से और इसके अलावा मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के रीजन में इसे इसका इन्फेक्शन देखने को ज़्यादातर मिलता है। इसके अलावा इसकी वजह से, इस पेस्ट की वजह से बहुत सारा इन्फेक्शन जो रहता है वह अक्सर यूपी में देखा गया, क्योंकि यूपी में जो Sugarcane की क्रॉप होती है सब उगाई जाती है ज़्यादा। इसके अलावा in UP it is much harmful in Meerut, Muzaffarnagar, Saharanpur, Pilibhit district, यानी कि यूपी में यह अधिकतर मेरठ और मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, पीलीभीत के जो रीजन है वहाँ पर इनका इन्फेक्शन ज़्यादा देखा गया है यूपी के अंतर्गत। इसके बाद जो हम Pyrilla perpusilla है, इसके अगर हम हैबिट और हैबिटेट की बात करें, यानी कि जो Pyrilla perpusilla है वो पाए कहाँ जाते हैं। देखिए जो Pyrilla perpusilla है, Pyrilla is major pest of sugarcane but it also attack on wheat, barley, bajra, oat, ladies finger, karela and cauliflower. ये जो Pyrilla perpusilla है यह अक्सर सबसे ज़्यादा तो यह Sugarcane के ऊपर ही अटैक करता है, लेकिन Sugarcane के अलावा भी यह जैसे व्हीट हो गए, बार्ले हो गए, बाजरा, ओट हो गए, ओट का मतलब जई, इसके अलावा करेला हो गया, कॉलीफ्लावर हो गया, यानी कि जो बंद गोभी होती है, इन सब चीज़ों पर इसका इन्फेक्शन देखा जाता है Sugarcane के अलावा भी, यानी कि Sugarcane पे इन्फेक्शन करते हैं, साथ ही साथ इन चीज़ों के ऊपर भी ये इन्फेक्शन करते हैं। इसके अलावा this insect usually found hopping on the leaves of sugarcane in the morning and evening hours. ये अधिकतर ये मॉर्निंग और इवनिंग हॉर्स के अंतर्गत, यानी कि सुबह और शाम के समय या Sugarcane के लीफ के ऊपर अधिकतर देखने को मिलते हैं। With the help of anal tuft, hence the common name is leaf hopper. इस चीज़ को हमने पहले ही क्लियर कर दिया कि ये जो Sugarcane Leafhopper या जो Pyrilla perpusilla है, इनमें पूरी तरीके से इनके ऊपर बॉडी के ऊपर कवरिंग पाई जाती है, जो पंख होते हैं। इसके अलावा ये जंप इसलिए करते हैं क्योंकि इनके एनल रीजन के पास एक हेयर के गुच्छे के तरीके से रहते हैं, उसी की वजह से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जंप करते हैं, इसलिए इसका नाम लीफ हॉपर रखा गया है। तो यही सब चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं। इसके बाद अगर इसके हम स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर में the adult insect is light yellow in colour and very active. इसके जो एडल्ट इंसेक्ट होते हैं वे लाइट येलो कलर के होते हैं और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं। The body length is eight to ten M M, यानी कि जो उनकी बॉडी की लंबाई होती है लगभग आठ से दस मिलीमीटर होती है। और the head prolongated anteriorly into snout like structure has prominent red eyes. इनका जो हेड होता है वह प्रो प्रोलोंगेटेड स्नाउट पाया जाता है और इसमें रेड आइज पाई जाती है। तो ये सब चीज़ें हैं, इसको आप नोट कर लेंगे। इसके अलावा it has piercing and sucking types of mouth part. इसमें पियर्सिंग और सकिंग टाइप के माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं। इस पियर्सिंग और सकिंग टाइप माउथ के पार्ट की वजह से ही ये जो Sugarcane की लीफ हॉपर लीफ रहती है, Sugarcane की लीफ पे ये रहकर उसके सेल सैप को ये सक करते हैं, जिसकी वजह से जो Sugarcane की लीफ रहती है पूरी तरीके से डैमेज हो जाती है, ख़राब हो जाती है। तो ये सब चीज़ें हो गए जो Sugarcane Leafhopper के बारे में, इसके स्ट्रक्चर के बारे में और साथ ही साथ इसके हैबिट और हैबिटेट के बारे में और डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। Pyrilla perpusilla के स्ट्रक्चर और हैबिट और हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन के देखने के बाद हम इसमें देखते हैं कि Pyrilla perpusilla की लाइफ साइकिल जो है किस तरीके से कंप्लीट होती है। तो आप इस इमेज में देख रहे हैं Pyrilla perpusilla के लाइफ साइकिल के बारे में इसमें बताया गया है। यहाँ पर आप ये इंसेक्ट जो दे हैं एडल्ट इंसेक्ट है और एडल्ट इंसेक्ट जो होते हैं वह एग लेइंग करते हैं। एग लेइंग जो होती है वह Sugarcane Leaf के ऊपर होती है और वहाँ पर ये एग लेइंग करके उसमें इसमें ग्लू की तरीके से इनके अंतर्गत पाया जाता है, तो इससे जो रहते हैं एग को ये चिपका देते हैं। लगभग 300 से 500 एग एक बार में एग लेइंग करते हैं और एग लेइंग करके इस जो Sugarcane की लीफ रहती है उस पर इसको चिपका देते हैं। और बाद में ये जो एग्स होते हैं लगभग 7 से 22 दिनों के अंतर्गत यानी 7 टू 22 डेज के अंतर्गत ये एग जो होते हैं वे हैच आउट होते हैं और हैच आउट होने के बाद इनमें से एक निम्फ निकलता है। अब ये निम्फ क्या होते हैं, देखिए ये जो एग होते हैं, एग जब हैच आउट होते हैं तो उसके बाद एक निम्फ निकलता है। निम्फ जो होते हैं वे एडल्ट से छोटे होते हैं, यानी कि इनमें से एक इमेच्योर एडल्ट निकलता है जो कि मेच्योर नहीं रहता, जिसे हम लोग निम्फ बोलते हैं। अब ये जो निम्फ रहता है यह भी एडल्ट की तरीके से फीडिंग करता है, इसके पास भी माउथ पार्ट रहते हैं और इसी की वजह से ये जो Sugarcane की लीफ रहती है उसमें जो सेल सैप होते हैं दोनों एडल्ट और निम्फ दोनों मिलकर उससे जो Sugarcane की लीफ है उसको ये सक करते रहते हैं, उनमें जो सेल सैप रहता है उसको ये सक करते हैं। अब देखिए ये जो निम्फ है, निम्फ में फिर मॉल्टिंग होती है लगभग 6 से 8 वीक में, सिक्स टू एट वीक में इनके अंतर्गत मॉल्टिंग होती है। मॉल्टिंग होने के बाद ये फिर एडल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब हम आपको यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ को बता दें। देखिए अगर कोई इंसेक्ट एग लेइंग करता है, एग लेइंग करने के बाद उसमें डायरेक्ट इमेच्योर इंसेक्ट कोई बन जाता है, यानी कि आप यहाँ पर देख रहे हैं एग लेइंग हुई, एग लेइंग हुई के बाद यहाँ पर तुरंत निम्फ का डेवलपमेंट हो गया। तो ऐसी जो स्टेज होती है उसे हम लोग हेमी बोल हेमी मेटाबोलोस्टाइल बोलते हैं, यानी कि इस तरीके की जो लाइफ साइकिल होती है उसे हम लोग हेमी मेटाबोलोस्टाइल बोलते हैं। यानी कि एग हैच होने के बाद अगर कोई इमेच्योर इंसेक्ट बनता है, एग हैच होने के बाद अगर कोई इमेच्योर इंसेक्ट बनता है तो उसे हम लोग हेमी मेटाबोलोस्टाइल लाइफ साइकिल बोलते हैं। तो ये सब चीज़ें हो गई इसके लाइफ साइकिल से रिलेटेड। एक बार इसे हम रिवाइज कर देते हैं। देखिए ये जो एडल्ट्स हैं, एडल्ट्स जो होते हैं वह एग लेइंग करते हैं। एग लेइंग जो होती है वह Sugarcane Leaf के ऊपर होती है। एक बार में ये लगभग 300 टू 500 एग्स को Sugarcane की लीव्स के ऊपर देते हैं और वहाँ पर इस एग को ये इनके अंदर ग्लू की तरीके से पाया जाता है जिससे वे एग को चिपका देते हैं। और बाद में यही जो एग रहता है लगभग सेवन टू ट्वेंटी डेज में, ट्वेंटी डेज में ये जो एग होते हैं ये हैच आउट होते हैं, उसके बाद इनमें से एक इमेच्योर इंसेक्ट निकलता है जिसे हम लोग निम्फ बोलते हैं। और यही निम्फ जो रहता है एडल्ट के साथ मिलकर जो शुगर केन की लीफ है उसमें जो सेल सैप है उसको दोनों मिलकर उसको सेल सैप को ये सक करते हैं। और बाद में ये जो निम्फ है, निम्फ भी सिक्स टू एट वीक के अंतर्गत मॉल्टिंग करके या एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। तो यही सब चीज़ें हैं इसके लाइफ साइकिल से रिलेटेड। इसको हम देख लेते हैं किस तरीके से हमें इसको लिखना है। Life cycle of sugarcane leafhopper. देखिए जो इस Sugarcane Leafhopper या फिर जो Pyrilla perpusilla की लाइफ साइकिल है, इनमें ये चीज़ें जो मेंशन की गई इसे आपको लिख लेना है। The life cycle of Pyrilla perpusilla is incomplete, यानी कि जो Pyrilla perpusilla की लाइफ साइकिल है वह इनकम्प्लीट होती है या फिर उसे हम हेमी मेटाबोलोस्टाइल टाइप बोलते हैं। अब ये हेमी मेटाबोलोस्टाइल क्या होता है हमने आपको अभी बताया कि अगर कोई इंसेक्ट एग लेइंग करता है, एग लेइंग करने के बाद अगर उसके एग हैच होने के बाद सीधे किसी इमेच्योर इंसेक्ट का फॉर्मेशन कर देते हैं तो उसे हम लोग हेमी मेटाबोलोस्टाइल बोलते हैं। तो यही चीज़ें जो है वह Pyrilla perpusilla के अंतर्गत देखी जाती है। इसके अलावा it breeds throughout the year and the female lays in the cluster three hundred to five hundred on the lower surface of the leaves, यानी कि ये जो Pyrilla perpusilla है यह पूरे लाइफ पूरे साल यह ब्रीडिंग करता है, यानी कि यह ब्रीडिंग करता है और जो फीमेल रहती है वह क्लस्टर के फॉर्म में, गुच्छे के फॉर्म में एग लेइंग करती है, लगभग 300 टू 500 एग्स एक बार में यह रिलीज करती है on the lower surface of the leaves, यानी कि जो लीव्स होती है शुगर केन की उसकी लोअर सरफेस पर। इसके अलावा the egg are oval shining and greenish in colour, जो एग्स होते हैं वह शाइनिंग होते हैं, ग्रीनिश होते हैं, ग्रीन कलर के होते हैं। और जो क्लस्टर में जो एग होते हैं are arrange in three to five longitudinal rows, यानी कि जो क्लस्टर में जो एग लेइंग करने के बाद यहाँ पर जो देखा जाता है वह three to five longitudinal rows के रूप में इसे अरेंज करके एक सीधी रेखा में करके एग लेइंग को देती हैं। Containing forty to fifty eggs in each, प्रत्येक में लगभग फोर्टी टू फिफ्टी एग रहते हैं। इसके अलावा the egg are hatch into nymph after seven to twenty two days of laying according to environmental condition. अब देखिए ये जो एग लेइंग है या इन्वायरमेंट के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर बहुत ज़्यादा ठंडी है तब अगर जैसे अगर ठंडी रहेगी तो वह जो इंसेक्ट है उसके लिए सूटेबल कंडीशन नहीं रहेगी तो वह एग लेइंग कम करेगा। अगर इसके लिए सूटेबल कंडीशन रहेगी, उसके लिए फेवरेबल कंडीशन रहेगी तो वह एग लेइंग ज़्यादा करेगा। ये सब चीज़ें जो है वह एनवायरनमेंट के ऊपर भी डिपेंड करती हैं। इसके अलावा the nymph are start to suck the cell sap After six to eight week nymph change into adult. देखिए एग लेइंग होती है, एग लेइंग होने के बाद एक जैसे ही हैच होता है उनमें से एक इनमेच्योर इंसेक्ट निकलता है और ये जो इंसेक्ट होता है वह एडल्ट के साथ ही उस लीफ के सेल सैप को सक करना स्टार्ट कर देता है। ये जो निम्फ होते हैं ये लगभग सिक्स टू एट वीक के अंदर में ये कन्वर्ट होकर एडल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसके अलावा the life span of adult adult is the four to seven weeks, यानी कि एडल्ट की जो, यानी एडल्ट मेल की जो लाइफ साइकिल होती है, मेल मेंबर होते हैं उनकी जो लाइफ साइकिल होती है लगभग फोर टू सेवन वीक होती है। और वहीं पर जो फीमेल होती है, फीमेल की जो लाइफ साइकिल होती है वह मेल की तुलना में ज़्यादा होती है, लगभग फाइव टू एट वीक की होती है। इसके अलावा the life span of adult is about six to eight week and four overlapping generation occur in one year. इसकी जो लाइफ साइकिल होती है Pyrilla perpusilla की, वह लगभग सिक्स टू एक एट वीक की होती है और लगभग पूरे साल में इनकी लगभग फोर जनरेशन कंप्लीट हो जाती है। इसके अलावा the egg laying of first, second, third and fourth generation is depend upon, जैसे इसमें जो फर्स्ट और सेकंड और थर्ड फोर्थ ये सब जो जनरेशन होती है पहले अप्रैल, जून, अगस्त इस एंड नवंबर, इस तरीके से इनकी जो जनरेशन है वो चलती रहती है। ये सब चीज़ें हो गई Pyrilla perpusilla के लाइफ साइकिल से रिलेटेड। अब हम इसमें देखते हैं किस तरीके से जो Pyrilla perpusilla है डैमेज करते हैं किसी भी शुगर केन के लीफ को। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं डैमेज के अंदर यहाँ पर है both nymph and adult suck the cell sap of the leaf of sugar cane, यानी कि दोनों निम्फ और एडल्ट जो होते हैं दोनों मिलकर शुगर केन की जो लीफ होती है उसको ये सक करते हैं, उसमें जो सेल सैप होता है उसको ये सक करते हैं बाय their rostrum. और ये जो रोस्ट्रम की मदद से, यानी कि आप जानते हैं दोनों के पास पियर्सिंग एंड सकिंग टाइप का माउथ पार्ट पाया जाता है, इसी की वजह से ये जो निम्फ होते हैं, निम्फ और एडल्ट दोनों मिलकर शुगर केन की लीफ के सेल सैप को ये सक करते हैं and release sweet sticky transparent liquid popularly called honey dew. और इनके अंतर्गत से एक स्वीट स्टिकी ट्रांसपेरेंट लिक्विड निकलता है जिसे हम लोग हनी ड्यू बोलते हैं। और इसी की वजह से ये जो हनी ड्यू निकलता है, इन्हीं सी वजह से ये जो एग होते हैं एग को ये चिपका देते हैं। Sucking of sap dried up leaves, यानी कि अगर जब ये बोथ निम्फ और एडल्ट जो हैं वो दोनों जब इस प्लांट के लीव्स को जब ये उसके सेल सैप को ये सक कर लेंगे तो जो लीव्स है वो पूरी तरीके से सूख हो जाएगी। और इसके बाद उसमें जो शुगर का कंटेंट है जब उसमें फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा और भी जो प्लांट के अंदर जो भी फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज चलती हैं उसके ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, तो जाहिर सी बात है उसमें जो शुगर का लेवल है, यानी कि जो शुगर केन के अंदर शुगर का प्रोडक्शन हो रहा है वह रिड्यूस हो जाएगा। इससे होगा क्या कि जो शुगर की क्रॉप है उसके ऊपर बहुत बुरा इफेक्ट पड़ेगा। तो इस तरीके से जो शुगर केन के ऊपर ये निम्फ और एडल्ट यानी कि जो Pyrilla perpusilla है इस तरीके से डैमेज के कॉज करते हैं। इसके बाद अगर इसके हम कुछ प्रिवेंशन की बात करें प्रिवेंशन और कंट्रोल में अगर हम इसमें देखें तो the egg should be collected and destroyed by burning. अगर इनके एग्स को कलेक्ट कर लिया जाए उसके बाद इसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए तो इससे भी इनसे हमें थोड़ी सी राहत मिल सकती है। और भी चीज़ जैसे हैं the resistant variety of sugar cane should be taken. सबसे अच्छी बात अगर हम यहाँ पर रेजिस्टेंट वैरायटीज़ का चयन करेंगे तो उसके ऊपर जो ये जो Pyrilla perpusilla है इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और जैसे C O three hundred eighty five variety ये सब जो है ये शुगर केन की वैरायटी है। सी ओ यहाँ से कोयम्बटूर से लिया गया क्योंकि वहीं पर जो शुगर केन के रिसर्च इंस्टीट्यूट है कोयम्बटूर में ही है, तमिलनाडु में एक जगह का नाम है, तो वहाँ से लिया गया है, तो इसलिए शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पर सी ओ लगाया गया है। तो ये सब वैरायटी है सी ओ एट्टी फाइव। और भी चीज़ ऐसी हैं, the destroying of five to ten percent B S C dust from September to also very much effective. इसमें five to ten percent benzene hexachloride का डस्ट करके हमें इसका छिड़काव करने से भी इफ़ेक्टिव माना जाता है इसका भी। तो ये सब चीज़ें हो गई जो Sugarcane Leafhopper यानी जो Pyrilla perpusilla है उसके बारे में। तो आज की इस वीडियो में हमने Pyrilla perpusilla के बारे में यानी जो Sugarcane Leafhopper इसके बारे में एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन दिया और साथ ही साथ एक अच्छा नोट्स भी है, अगर आप इसे नोट कर लेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ दोस्तों को शेयर करना ना भूलें।